यदि आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन नहीं मिलते हैं तो इस सब्सक्राइब बटन को दबाने के बाद इस बेल आइकन पर क्लिक करें और फिर इस ऑल के बटन को ज़रूर दबा दें। इसके बाद आपको नोटिफिकेशंस मिलने लगेंगे। दोस्तों, ऑल Exam Guide Guru के यूट्यूब चैनल पर मैं सुजीत पांडे आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, रोज की तरह लेकर आ गए हैं आपके लिए 50 क्वेश्चन। यहां पर साइंस के 50 क्वेश्चन, सामान्य विज्ञान के 50 क्वेश्चन जो कि एग्जाम में आए हुए हैं और आगे आने वाले एग्जाम में आपको मिल सकते हैं। दोस्तों, मेरे चैनल से जो भी लोग जुड़े हुए हैं, मुझे पता है उसमें से कुछ लोग बहुत ही शिद्दत से तैयारी करते हैं और पूरे टेस्ट लगाते हैं और आप लोगों के नंबर भी 30 से 35 आते हैं। जो भी नया जुड़ा हुआ है या जो अभी हमसे कुछ दिन हुए जुड़े हुए, आप रोज ये 50 टेस्ट दीजिए सोने के पहले, अच्छी से ईमानदारी से दीजिए, आपको इनमें से क्वेश्चन एग्जाम में मिलने वाले हैं। और कोशिश करिए 30 से 35 नंबर लाने की। देखते हैं आप लोगों में से कितने लोग पूरा टेस्ट अपने पढ़ाई के लिए, अपनी जॉब के लिए शिद्दत से, ईमानदारी से दे पाते हैं। क्योंकि जब आप 5, 10, 15 मिनट का टेस्ट नहीं दे पा रहे हैं तो दो-दो घंटे का पेपर कैसे दे पाएंगे। स्टार्ट करते हैं वीडियो को बिना देर के हुए। पहला क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, निम्न में से किसे पायरोमीटर कहा जाता है? तो पायरोमीटर कहा जाता है यहां पर आपका विकिरण तापमापी को। ऑप्शन नंबर बी यहां पर पायरोमीटर के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 2 देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। इसमें पूछा गया है गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया, किसने दिया? तो गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत दिया है आपका आइजक, सर आइजक न्यूटन जी ने। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। इनके ऊपर कौन सा फल गिरा था बताना थोड़ा। एक पेड़ के नीचे बैठे थे, आप लोगों को पता होगा, और इनके ऊपर एक फल गिरा था, उसी से इनको ये सिद्धांत दिमाग में सूझा। तो जरूर बताइएगा कौन सा फल गिरा था इनके सिर पर। क्वेश्चन नंबर अगला देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। हवा में लोहे और लकड़ी की समान भार की गेंद को आस, समान ऊंचाई से गिरने पर क्या होगा बताइए। यदि हवा में लोहे की एक गेंद गिरे और एक लकड़ी की गेंद, ये दोनों नीचे आप छोड़ दीजिए, क्या होगा पता है आपको? यहां पर सही आंसर हो जाएगा लकड़ी की गेंद कुछ देर बाद गिरेगी, कुछ अंतराल बाद गिरेगी। सिंपल सी बात है। क्यों? क्योंकि वो हल्की होगी किसकी अपेक्षा? लोहे की गेंद की अपेक्षा। अगले प्रश्न में आपसे पूछा गया किसी पिंड का भार बताइए। किसी पिंड के भार के बारे में इनमें से कौन सी, कौन सा कथन सत्य होगा? तो किसी पिंड के बारे में आपको बता दूं, जो भार होता है पिंड का वो ध्रुवों पर अधिकतम होता है, सर्वाधिक होता है। तो यहां पर ऑप्शन नंबर सी ध्रुवों पर अधिकतम होगा पिंड का भार, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, इसमें आपसे पूछा गया है जब कोई वस्तु ऊपर से गिराई जाती है तो उसका भार क्या होता है? तो जब कोई वस्तु ऊपर से गिराई जाती है तो उसका भार अपरिवर्तित रहेगा। ऑप्शन नंबर बी, जितना भार है उतना ही रहेगा। चेंज क्या होता है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। अगला क्वेश्चन देखिए, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। पेंडुलम घड़ी तीव्र गति से चल सकती है किस समय? तो जो पेंडुलम की घड़ी है वो शीतकाल में तेज चलती है और ग्रीष्मकाल में स्लो हो जाती है। यहां पर ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, शीतकाल में वो तीव्र चलेगी।
अगला क्वेश्चन देखिए, साबुन के बुलबुले के अं, के अंदर का दाब कैसा होता है? तो साबुन का यदि आप बुलबुला बनाते हैं, आपने फूक के बनाया भी होगा कई बार साबुन का बुलबुला, कई बार धोखे से भी बन जाता है, तो उसके अंदर का जो प्रेशर होता है वायुमंडल के दाब से अधिक होता है। ऑप्शन नंबर ए, वायुमंडल के दाब से अधिक यहां पर सही आंसर हो जाएगा। झील की तली से उठकर वायु का बुलबुला ऊपरी सतह तक आएगा तो उसका आकार बढ़ेगा या छोटा होगा? तो झील की सतह से आपने देखा होगा जैसे ही वायु का बुलबुला ऊपर आता है ना, उसका आकार बढ़ जाता है, फिर वो फूट भी जाता है। ऑप्शन नंबर ए यहां पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, ऑटोमोबाइल्स के हाइड्रोलिक ब्रेक के कार्य करने का सिद्धांत क्या है? तो ऑटोमोबाइल्स के हाइड्रोलिक ब्रेक के जो कार्य करने का सिद्धांत है वो है आपका पास्कल के नियम पर आधारित। ऑप्शन नंबर डी, पास्कल का नियम यहां पर इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, स्थित विज्ञान निम्न में से किससे संबंधित है? तो इस, तो स्थित विज्ञान आपका विश्राम की स्थिति से संबंधित है। यहां पर ऑप्शन नंबर बी, विश्राम की स्थिति बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। अगले प्रश्न में आपसे पूछा गया है, प्रकाश सीधी रेखा में चलता प्रतीत होता है, ऐसा क्यों? तो प्रकाश सीधी रेखा में चलता प्रतीत होता है क्योंकि प्रकाश का तरंग दैर्ध्य बहुत ही छोटा होता है। ऑप्शन नंबर सी, इसलिए वो सीधी रेखा में चलता हुआ प्रतीत होता है। अगले प्रश्न में पूछा गया, जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तो निम्न में से क्या अपरिवर्तित रहेगा? एक माध्यम से दूसरे माध्यम में यदि प्रकाश जाता है तो यहां पर इस प्रश्न के लिए आपका सही आंसर हो जाएगा उसका आवृत्ति अपरिवर्तित रहेगी। ऑप्शन नंबर डी, आवृत्ति बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, अपरिवर्तित रहेगी। अगला क्वेश्चन देखिए, त्रिविमीय चित्र लेने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? तो थ्री डी या त्रिविमीय चित्र लेने के लिए आपका होलोग्राफी का प्रयोग करते हैं। ऑप्शन नंबर बी यहां पर इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, दूरदर्शन प्रसारण में श्रव्य संकेतों का प्रेषण करने के लिए प्रयुक्त तकनीक कौन सी है? तो श्रव्य संकेतों का प्रयुक्त आवृत्ति मॉडलन से होता है। ऑप्शन नंबर बी, फ्रीक्वेंसी मॉडल यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, वातावरण में प्रकाश का विसरण किसकी वजह से होता है? तो वातावरण में प्रकाश का जो विसरण होता है वो आपके धूल कण की वजह से होता है। ऑप्शन नंबर बी, धूल कण यहाँ पर इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। प्रसारी विश्व की संकल्पना आधारित होती है, तो प्रसारी विश्व की संकल्पना जो आपकी डॉपलर प्रभाव पर आधारित होती है। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न में पूछा गया, खगोलीय दूरदर्शी से बना प्रतिबिंब कैसा होता है? तो खगोलीय दूरदर्शी से बना प्रतिबिंब आपका काल्पनिक और बड़ा होगा। ऑप्शन नंबर बी, काल्पनिक और बड़ा, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, चश धूप के चश्मे की पावर कैसी होती है? तो धूप के चश्मे की पावर आपकी यहां पर सही आंसर हो जाएगा जीरो डायप्टर की होगी। ऑप्शन नंबर जीरो डायप्टर, भाई पावर ही नहीं है उसमें, धूप से बचने के लिए है वो, तो ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, जब बर्फ पिघलती है तब, तो जब बर्फ पिघलती है तो बर्फ का आयतन जो है घट जाएगा, कम हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी यहां पर इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, थर्मोस्टेट का प्रयोजन क्या है? तो थर्मोस्टेट का यूज करते हैं तापमान को स्थिर रखने में। ऑप्शन नंबर सी तापमान को स्थिर रखने में यहां पर सही आंसर हो जाएगा। कमरे में लगा हुआ वातानुकूलक क्या नियंत्रित करता है? तो एसी जो है आपका वो तापक्रम के साथ साथ आर्द्रता भी नियंत्रित करता है, केवल आर्द्रता एवं तापक्रम। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, ग्रीष्मकाल में आर्द्र ऊष्मा का अनुभव होता है जब मौसम कैसा होगा? तो यदि उमस वाला मौसम होगा तो आपको आर्द्र ऊष्मा का अनुभव होगा, उमस उमस रहती है ना, ह्यूमिडिटी ज्यादा रहती है। ऑप्शन नंबर डी यहां पर इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, बेतार के तार का संपर्क पृथ्वी के धरातल को परिवर्तित किया जाता है कहां से? तो बेतार का तार जो है आयनोस्फीयर या आयन मंडल, ऑप्शन नंबर सी यहां से परिवर्तित होकर हमारे पास आता है। ऑप्शन नंबर सी यहां पर इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, किस एक प्रकार की तरंगों का प्रयोग रात्रि दृष्टि मतलब रात में देखने के लिए किया जाता है? ये क्वेश्चन मैंने सुबह करवाया था, आपने देखा होगा यदि वन लाइनर पढ़े होंगे तो। अवरक्त किरणें जिनको इंफ्रारेड किरणें भी बोलते हैं, ऑप्शन नंबर सी यहां पर इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न में पूछा गया दूरसंचार के लिए प्रयुक्त तरंगें कौन सी हैं? तो दूरसंचार के लिए माइक्रोवेव तरंगें यूज होती हैं। ऑप्शन नंबर यहां पर डी सूक्ष्म तरंगे, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किसकी तरंग लंबाई सबसे अधिक होती है? तो आपको जो ऑप्शंस दिए गए हैं सबसे अधिक तरंग लंबाई होती है रेडियो तरंगों की, ऑप्शन नंबर डी रेडियो तरंगों की तरंग दैर्ध्य लंबाई अधिक होती है। डायनेमो परिवर्तित करता है किसको किसमें? तो डायनेमो जो है यांत्रिक ऊर्जा मतलब मैकेनिकल ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा मतलब इलेक्ट्रिकल में परिवर्तित करता है, मतलब एम टू ई करता है डायनेमो, है ना, मैकेनिकल से इलेक्ट्रिकल, एम टू ई। अगला क्वेश्चन देखिए, यदि 60 वाट का बल्ब प्रतिदिन 5 घंटे प्रयोग किया जाए तो 30 दिन में कितने यूनिट बिजली खपत हो जाएगी? तो यदि आप 60 वाट का बल्ब 5 घंटे रोज जलाते हो तो आपकी 9 यूनिट बिजली खपत हो जाएगी। ऑप्शन नंबर बी यहां पर इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, फ्यूज का सिद्धांत क्या है? तो फ्यूज का सिद्धांत आपका विद्युत का ऊष्मीय प्रभाव पर आधारित होता है। ऑप्शन नंबर यहां पर सी विद्युत का ऊष्मीय प्रभाव बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, हेलोजन लैंप का तंतु निम्न की मिश्र धातु होता है। तो हेलोजन लैंप का तंतु आपका किस किस की मिश्र धातु होता है? उसमें होता है आपका टंगस्टन एवं सोडियम। यहां पर ऑप्शन नंबर सी टंगस्टन एवं सोडियम बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। अगले क्वेश्चन में पूछा गया है, श्वेत प्रकाश को नली में कैसे पैदा करते हैं?
तो श्वेत प्रकाश को नली में पैदा करने के लिए तंतु को गर्म करना पड़ता है। ऑप्शन नंबर बी, तंतु को गर्म करके पैदा करते हैं श्वेत प्रकाश को नली में। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रत्यावर्ती धारा किसके लिए उपयुक्त नहीं है? तो प्रत्यावर्ती धारा मतलब आपकी एसी, एसी करंट आपको स्टोरेज बैटरी को चार्ज करने हेतु उपयुक्त नहीं है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इसका, है ना। इलेक्ट्रिक मोटर डीसी वाली होती है, विद्युत शक्ति संचालन भी हो सकता है, इलेक्ट्रिक जो है टोस्टर को गर्म करने के लिए भी हो सकता है एसी का यूज। ऑप्शन नंबर ए में आपका डीसी का यूज होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। अतिचालक का लक्षण क्या है? तो अतिचालक का लक्षण आपका शून्य परागम्यता है। ऑप्शन नंबर सी, शून्य परागम्यता मतलब अपने अंदर से किसी को भी जाने नहीं देता, बोलता भैया हम तो कंडक्ट, कंडक्टर नहीं है, बैड कंडक्टर है, इंसुलेटर है, तो अपने अंदर से किसी को जाने नहीं देंगे। किसी अतिचालक द्वारा प्राप्त अधिकतम ताप होता है कितना? तो किसी अतिचालक द्वारा अधिकतम ताप 133 केल्विन, ऑप्शन नंबर बी। एसएससी सीजीएल का क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट, कई बार आया हुआ क्वेश्चन है ये, इसको याद कर लेना। अगला क्वेश्चन देखिए, साइक्लोट्रॉन किसको त्वरित करने के लिए प्रयुक्त किया जाता है? तो साइक्लोट्रॉन आपका यहां पर सही आंसर हो जाएगा, प्रोटॉन के लिए होता है cyclotron. Option number B proton यहां पर इस प्रश्न के लिए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा तत्व सोलर सेल में उपयोग किया जाता है? तो सोलर सेल में सिलिकॉन का यूज होता है। ये क्वेश्चन आपका इतनी बार आ चुका है और आजकल जब से ग्रीन एनर्जी पर फोकस कर रहे हैं तो सोलर से संबंधित क्वेश्चन बहुत आ रहे हैं, ठीक है, सौर ऊर्जा से संबंधित क्वेश्चन बहुत आ रहे हैं। तो सिलिकॉन याद रखना मोस्ट इंपॉर्टेंट भूमिका निभाता है। एक कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत क्या होता है? तो एक कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा जो है सौर, सौर सेल के द्वारा, ऑप्शन नंबर ए यहां पर सौर सेल बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। एक रेडियोधर्मी तत्व जिसके भारतवर्ष में बड़े भंडार पाए जाते हैं कौन सा है? तो वो रेडियोधर्मी तत्व आपका है ये थोरियम। थोरियम के बहुत सारे भंडार हैं हमारे यहाँ पर, यूरेनियम भी थोड़ा बहुत मिलता है, तो यूरेनियम थोरियम दोनों हमारे यहाँ मिलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। इसमें आपसे पूछा गया भारत का प्रथम परमाणु संयंत्र निम्न में से कौन सा है? बिल्कुल इजी क्वेश्चन आ गया, आप लोगों को पता होगा, तारापुर परमाणु संयंत्र, ऑप्शन नंबर सी। ये सबसे पुराना, भारत का सबसे प्रथम है हमारा देश का। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है रेडियोधर्मी पदार्थ उत्सर्जित करता है, तो रेडियोधर्मी पदार्थ जो है आपका अल्फा कण उत्सर्जित करता है, बीटा गामा तीनों उत्सर्जित करता है, ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी यहां पर सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। भारहीनता की अवस्था में एक मोमबत्ती की ज्वाला का आकार कैसा हो जाएगा? तो यदि भारहीनता रहेगी तो मोमबत्ती की ज्वाला जो रहेगी वो गोलाकार हो जाएगी, ऑप्शन नंबर सी गोलाकार यहां पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा कमरे के तापमान पर द्रव रूप में है? तो कमरे के तापमान पर में द्रव रूप पर आपका जो है फ्रेंसियम होता है, ऑप्शन नंबर सी फ्रेंसियम यहां पर इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर।
इसमें आपसे पूछा गया है निम्न में से कौन विद्युत अचुंबकीय है? तो विद्युत अचुंबकीय श्रेय जाता है भैया निकल बिल्कुल है, चुंबकीय है मतलब कोबाल्ट भी, क्रोमियम भी। तांबा विद्युत अचुंबकीय है, ऑप्शन नंबर डी तांबा यहां पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। निम्नांकित में से किससे टेप रिकॉर्डर की टेप लेपित रहती है? तो टेप रिकॉर्डर की टेप जो है फेरोमैग्नेटिक चूर्ण से लेपित रहती है, ऑप्शन नंबर बी यहां पर इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, एक कार्बन माइक्रोफोन सबसे श्रेष्ठ प्रयुक्त होता है, तो एक कार्बन माइक्रोफोन सबसे श्रेष्ठ टेलीफोन में प्रयुक्त होता है, ऑप्शन नंबर बी टेलीफोन यहां पर इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न में पूछा गया गैस इंजन की खोज किसने की थी? तो गैस इंजन की बात हो रही है, देखिए इंजन अलग अलग है, डीजल इंजन, गैस इंजन सबके, तो गैस इंजन की बात हो रही है, गैस इंजन से डैम्पलर जुड़े हुए हैं, ऑप्शन नंबर सी डैम्पलर यहां पर सही आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन सा परमाणु ईंधन की श्रेणी में नहीं आता है? ईंधन की श्रेणी थोरियम ईंधन के रूप में है, प्लूटोनियम भी है, यूरेनियम भी है। ऑप्शन नंबर ए कैडमियम को ईंधन के रूप में नहीं यूज किया जाता, ईंधन की श्रेणी में कैडमियम नहीं आता है। भारत में भारी जल बनाया जाता है कहां पर? यह क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आया हुआ, आप लोगों से कई लोगों को पता होगा। ट्राम्बे, ऑप्शन नंबर ए, भारी जल के लिए ट्राम्बे बहुत ज्यादा मशहूर है। भारी जल का रासायनिक सूत्र बताइए कमेंट करके, बिल्कुल इजी क्वेश्चन पूछा है, भारी जल का रासायनिक सूत्र। और ये हो गए आपके पूरे पचास क्वेश्चन सुपर फास्ट। दोस्तों रोज इस वीडियो को जरूर देखा करो। अब सुबह छः बजे आपको सौ जीके के वन लाइनर मिलेंगे, तो सुबह छः बजे के लिए तैयार हो जाइए। मिलते हैं आपसे सुबह छः बजे। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो, बहुत बहुत धन्यवाद।